एक बार की बात है, बीरबल दरबार में मौजूद नहीं थे। इसी बात का फाइदा उठा कर कुछ मंत्री गन बीरबल के खिलाफ महाराज अकबर के कान भरने लगे। उनमें से एक कहने लगा, महाराज, आप केवल बीरबल को ही हर जिम्मेदारी देते हैं और हर काम में उनहीं की सलाह ली जाती है। इसका मतलब यह है कि आप हमें एयोग्य समझते हैं, मगर ऐसा नहीं है, हम भी बीरबल जितने ही योग्य हैं। महाराज को बीरबल बहुत प्रियत है, वो उनके खिलाफ कुछ नहीं सुनना चाहते थे, लेकिन उन्होंने मंत्री गुनों को निराशना करने के लिए एक समाधान निकाला। उन्होंने उनसे कहा, मैं तुम सभी से एक प्रश्न का जवाब चाहता हूं। मगर ध्यान रहे कि अगर तुम लोग इसका जवाब न दे पाए, तो तुम सबको फांसी की सजा सुनाई जाएगी। दरबारियों ने जिजखकर महाराज से कहा, ठीक है महाराज, हमें आपकी ये शर्ट मनजूर है, लेकिन पहले आप प्रश्न तो पूछिए। महाराज ने कहा, दुनिया की सबसे बड़ी चीज क्या है? ये सवाल सुनकर सभी मंत्रीगन एक दूसरे का मूँ ताकने लगे। महाराज ने उनकी ये स्थिती देख कर कहा, याद रहे कि इस प्रश्न का उत्तर सटीक होना चाहिए। मुझे कोई भी अटपटा सा जवाब नहीं चाहिए। इस पर मंत्रीगनों ने राजा से इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए कुछ दिनों की मोहलत मानगी। राजा भी इस बात के लिए कैयार हो गए। महल से बाहर निकल कर सभी मंत्रीगन इस प्रश्न का उत्तर दूंडने लगे। पहले ने कहा कि दुनिया की सबसे बड़ी चीज भगवान है, तो दूसरा कहने लगा कि दुनिया की सबसे बड़ी चीज भूख है। तीसरे ने दोनों के जवाब को नकार दिया और कहा कि भगवान कोई चीज नहीं है और भूप को भी बरदाश्ट किया जा सकता है। इसलिए राजा के प्राश्न का उत्तर इन दोनों में से कोई नहीं है। धीरे धीरे समय बीटता गया और मोहलक में लिये गए सभी दिन भी गुजर गए। फिर भी राजा द्वारा पूछे गए प्राश्न का जवाब न मिलने पर सभी मंत्री गुनों को अपनी जान की फिक्र सताने लगी। कोई अन्य उपाय न मिलने पर वो सभी बीरबल के पास और उन्हें अपनी पूरी कहानी सुनाई। बीरबल पहले से ही इस बात से परिचित थे। उन्होंने उनसे कहा, मैं तुम्हारी जान बचा सकता हूँ, लेकिन तुम्हें वही करना होगा जैसा मैं कहूँ। सभी बीरबल की बात पर राजी हो गए। अगले ही दिन बीरबल पालकी का इंतजाम करवाया। उन्होंने दो मंत्री गनों को पालकी उठाने का काम दिया। तीसरे से अपना हुक का पकरवाया और चौथे से अपने जूते उठवाय वस्वयम पालकी में बैक गए। फिर उन्हों सभी को राजा के महल की और चलने का इशारा दिया। जब अपनी गरज के कारण ही ये सब मेरी पालकी को उठा कर यहां तक ले आये हैं। ये सुन महाराज मुस्कुराय बिना न रह सके और सभी मंत्री गन शरम के मारे सिर जुकाए खड़े रहे। कहानी से सीख। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी किसी की योग्यत से जलना नहीं चाहिए बलकि उससे सीख लेकर खुद को भी बहतर बनाने की कोशिश करनी चाहिए।